हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। त्यौहार का मौसम चल रहा है और त्यौहार में सबसे ज़्यादा डिमांड मिठाई की होती है। तो आज मैं आपके साथ ऐसी मिठाई शेयर कर रही हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये कम सामान में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है। अभी हमने गैस को ऑन नहीं किया है। अब हम इसमें 100 ग्राम दूध डालेंगे और साथ में 100 ग्राम मिल्क पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो गैस को भी बंद ही रखें और इसे अच्छे से मिक्स करें। तो इसे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक इसमें एक भी गुठली ना हो। ये देखिए, ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। गैस को स्लो रखें और इसे हम पाँच से सात मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। तो इसे लगातार चलाते रहें। तो इसे लगातार चलाते हुए हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये गाढ़ा ना हो। ध्यान रहे गैस को हम स्लो ही रखेंगे। ये देखिए, ये गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम नारियल का बुरांदा डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें 100 ग्राम चीनी डालेंगे। तो ये पिसी हुई चीनी है, आप इसे मिक्सर में पीस लें और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, अब हम इसमें फूड कलर डालेंगे। तो ये ऑरेंज कलर है। हमने एक चुटकी ऑरेंज कलर को हल्का सा पानी में गीला कर लिया और इसे हमने डाल लिया। अब हम फिर से स्लो आंच पे इसे पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए पाँच से सात मिनट तक स्लो आंच पे पका लें।
जब ये कढ़ाई छोड़ने लगे और कुछ इस तरह से होने लगे तो फिर हम गैस को बंद करेंगे। देख सकते हैं, ये डो की तरह एक हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो अब हम इसमें हाथ में घी लगाएँगे और थोड़ा सा लोई को तोड़ेंगे और फिर हाथ में गोल गोल करके laddu के आकार से इसे बना लेंगे। और हम इसे नारियल के बुरांदे में अच्छे से इसे लपेट लेंगे। बस इसे अब प्लेट पे रख लीजिए। तो सबको ऐसे ही बना के तैयार करना है। थोड़ा सा लोई को तोड़िए, हाथ से गोल गोल laddu की तरह बनाइए और फिर इसे नारियल के बुरांदे में लपेट लीजिए। तो बस ये nariyal ke laddu बन के तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।